हम जी नमस्कार सुभी को एक बर फिर से स्वाकत है आप सबका YouCan के इस ओनलाइन प्लेटफरम पर जहां हम इस मन्थन नाम से जो प्रोग्राम लेकर आए है आप देख रहे हैं उसमें आरपीसी द्वारा पुछे गए पिछले सालों के कुछ कोश्चन्स आप उन परशनों को देखकर अपने आपको evaluate कर रहे हो अपने आपको मुल्यंकन कर रहे हो कि हम किस जगाँ पर हैं किस तर पर हैं आप देख रहे हो आरपीसी द्वारा पिछे गए पुछे गए पिछले जो सालों से कई परशन है उसमें क्या चेंजर्स देख रहे हो आरपीसी ने चाहिए इंगलिश्क में बात करें चाहिए साइकोलोजी में बात करें कहीं जगें आरपीसी द्वारा जो वो moderate परशन पुछे गए moderate questions पुछे गए वैसे दिर दिरे एक्जाम में आए आरपीसी का लेवल बदलता गया चाहिए बात करें grade second की चाहिए बात करें grade first की grade third की साइकोलोजी की बात आती है तो उनका लेवल कहीं ने की बदलता गया कई बार question बुछे के basic कई बार applied question हर बार तरीका उन्हीं तरीकों को देखने के लिए कैसे RPC किस परकार कौन सा pattern अपनाती है कौन सी technique उज़ करती है कैसे options से खेलती है क्या करती है उसको सीख रहे हैं और उमीद करते हैं कि आप उस चीज से सीख रहे हो जी start करते हैं हमारी आज की class ICT को आगे जारी करते है ताकि आप अपने जो सही तरीके से अपने उसको सीरीज में चल रहे हैं उसको complete कर सके जी start है मारा आज का पहला पर हमारा first question है internet प्रद्धोग की में HTML से आश्य है हम बात करें तो हमारा इस console हैगा HTML HTML क्या मतलब है HTML और बात करते है HTML हाना option देखें hypertext markup language, hypertext make up language medium language या कोई नहीं तो direct fact based इसका answer बनता है HTML hypertext markup language जी answer हैगा A4 apple hypertext markup language क्या है HTML जी थोड़ा समझते है HTML जो भी हम internet पर हमारा कोई भी web page खोलते है जो web page त्यार किया जाता है जिस language में त्यार किया जाता है उसे बोलते है hypertext markup language HTML इसका extension होता है .htm या .html कोई भी हम net page और google पर हम कोई web page खोल रहे है वो पूरा जो page design होता है कुछ matter लिख होता है कहीं पर वो link होता है ब्लू कलर से hyperlink बोलते हैं इसको इस पर क्लिक करते हैं एक ओर page खोल जाता है यह जो सारा language setup होता है उसको बोलते है hypertext markup language पहला question था डिरेक्ट याद होना चाहिए कि HTML hypertext markup language समंदित किससे है सर जो web page त्यार होते है उस language को बोलते है net की जो language pages त्यार होते है उसे बोलते है HTML जी अगला question देखते है नीमन में से कौन प्रात्मिक स्मृति युक्त है हमारी last class में हमने memory को पड़ा memory primary और secondary memory तो इसमें हमारा question आया है RPC वारे पूछा भी जा जोके प्रात्मिक स्मृति युक्ति है युक्ति मतलब कि device है primary device की बारे में पूछा रहा है तो हमने याद किया था primary device कि secondary device और primary device की बात करते है primary device तो होती है जो क्या होती है computer based होती है कौन से होती है computer based secondary device कौन से होती है user based कौन से होती है user based हमने याद किया था पढ़ा था हमने पढ़ा था primary मतला कि जो computer में इनी built होती है RAM, ROM, cache और हमने user base याद किया था hard disk drive, solid state drive floppy disk, pen drive जो user अपने हिसाब से use करता है तो option देखें, हमने पिछली class में pen drive user based है, hard disk secondary है, cd-rom भी हमारी according है, तो यह हमारी इनी built आती, इस console रहेगा RAM इस console रहेगा RAM जो कि एक volatile memory भी है और एक as-thi memory भी है जी, अगला परशन देखते है MOOC Massive Open Online Course पिछली कई class में इसके बारे बात कर रहे है, question बदल बदल के पूछ रहे है, RPC कभी किस तरीके से इसको परशन पूछता है कभी कौन से exam में किस तरीके से पूछता है आप भी देखेंगे Massive Open Online Courses के लिए भारती है माधियम के है MOOC आपने पड़ा थार जो reasonable level पर, national, international level जो study के लिए एक student को open stage प्रवाइड कराता है आप अपने ऐसा एक online stage इसमें आप बिल्कुल communication माधियम से अपनी कोई भी problem solve कर सकते हो तो भारत में उसा कौन सा पोर्टल त्यार किया गया उस पोर्टल का नाम है SWIM क्या नाम है? SWIM, MOOC के बारे हम देख चुके है Massive Open Online Course पहले भी बात की थी पिछली क्लास में रिस बार बुच्छा की भारती है माधियम कौन सा है भारत ने कौन सा पोर्टल त्यार किया है पोर्टल का नाम है SWIM हमने कले एक परशन बढ़ा था MHRD द्वारा One Stop Education पोर्टल चलाया गया उसका नाम था साक्षात क्या नाम था? साक्षात और यह मारा Massive Open Online Course है जो भारती माधियम के अकोर्डिंग बनाया गया है वो पोर्टल उसका नाम है SWIM जी अगला परशन देखते है कम्प्यूटर में हार्ड डिस्क क्या है? बड़ पिक्चर से हमने अच्छे से देखा भी था क्या कोश्चन है? देखते हैं अपनी हम यह एक बर किसी थेओरी को अच्छे से पिक्चर के साथ देख लिया तो हम उसको उप्शन से भी कट कट करके हम उसको सही कर सकते है देखते हैं कम्प्यूटर में हार्ड डिस्क है हमने पढ़ा भी था हार्ड डिस्क एक सेकेंडरी डिवाइस होती है लेगन इसमें ऐप्शन देखती है उप्शन क्अ किया कह रहा है नेजे बाद करते हैं हार्ड high capacity cdrom तो जिक вдrom की तो बात ही नहीं है हमारे पर प्शिन काटो cdrom, dvdrom एक अलग devices है High Capacity Optical disc storage भी नहीं है नेक्स बात करें temporary magnetic storage है या permanent magnetic storage है और पर्मानेंट थी, हार्डिस्क हम नहीं देखी थी, बिल्कूल एक solid state drive की तरहीं, यह हार्डिस्क भी एक driver होता है, जो cd को compact को चलाता रहता है, तो इसका answer क्या रहेगा, पर्मानेंट magnetic storage, जी, हम नेकल देखा था, यह एक संग्राण युक्ती है, जो की स्थाई है, जिसमें अपना data, personal data भी हम storage रख सकते हैं, store कर सकते हैं, काफी long time के लिए, आगे चलते हैं, लैश भारत में, सरकारी निकायों को network का अधार, e-governance समर्तन परदान करता है, मतलब कि हमारी government की जो website उसको कौन सब सिस्टम चलता है, हम 99% students जानते होंगे, option देखते हैं, हर एक government site के साथ, हमने एक नाम देखते हैं, हम देखेंगे, यदि किसी ने अपना, तुक्का लगाना हो, तुक्का किस तरीके से लगाएगा, कि जैको, नाइस को हम बात करो, सूचना है, प्रदोकी वि भाग है, या विदी भी भाग है, तो इसका अंसर द्यान है, कि हर एक site के साथ, हमारे को ये NIC जरूर मिला है, निक, National Informatic Center, हर site के, हम देखते हैं, कि government की site को, ये maintain करता है, इस पर control करता है, कोई बहरी इस पर, जो अवैद, कोई entrance ना कर जाए, इसको hack ना कर ले, control ना करे, त और हमारे जितने भी सरकारी निक आएं, सरकारी government की कोई भी जो websites है, उन पर नियंतन रखता काम करता है, निक, हाणा, आगे चलते हैं, ICT के कुछ ऐसे questions, जो हमारे आगे आने वाले exams, बिल्कुल helpful रहेंगे, आप इनको अच्छे से याद करें, आपको इसको जरूर फैदा म options से बात भी करें, ये भी देखें, WPA सरक्षा के बात करता हूँ, student की जब बात आती है, तो student आप मानोगे, कि वह लाइबरेरी में जरूर जाता है, लाइबरेरी में जाता है, तो वहाँ जाते है, जो आपको वाई-फै मिल रहे है, आप जरूर यूज करते हो, आप अपने सेक्योरिटी देखेंगे, अब उसमें देखेंगे, हमने कि सर ये वाई-फै को मारे सेक्योरिटी परदान करता है, WPA, Wi-Fi Protection, Wi-Fi Protection Assets, तो ये जो हमारे को WPA सेक्योरिटी दे रहा है, ये हमारे किस को दे रहा है, वाई-फै को, चेक भी किया, और ये जो Bluetooth है, हमने देखा, य इंटरनेट का एक बड़ा समू जो काम करता है उसको हम इधरनेट कहते है एक बड़े लेवल पे जो सिस्टम बनाया जाता है इसको उसको वो कोपरेट करते है जी इधरनेट आगे चलते है यह मारे कुछ पर्शन थे अगला पर्शन कम्प्यूटर में एक सुरक्षा परनाली है जो पूर्व निर्दारी सुरक्षा नियमों के अधार पर आने और जाने वाले नेटवर्क ट्रैफिक की क्या करता है निगरानी करता है हमारे जो हमने कोई वैबसाइड सर्च किया पीछे से वो लिंक जब उस पर जाता है उसे डाटा स्टोरेज हमारे सिस्टम में मुवाइल में लाके देता है उसको कंट्रोल करना कोई खुला तो हमने कहा है कोई और आड आ जाती है कई बार कुछ और चीज गुस्पैट कर ज वैरत उसे बचाने के लिए जो हम उसको एक दूसरा सोफ्ट वेर करते हैं उस वायरस को दूर करने के लिए वो एंटिवारस रहता है स्पैम क्या है ? आई वान्चिट ईमैल्स है समाजी की email जो हमारे को प्राप्त हो जाती है, जो हम नहीं चाते है, कहां से आई है, कैसे आई है हम नहीं पता होती है, वो होती है spam, spyware क्या होता है, I want it software, क्लिक कहीं और किया वो धक्के से हमारे से ok करवा के हमारे system में install हो जाते है, हमारे personal data वो क्या कर लेते हैं, leak कर देते वो spyware, एवांचित software, spyware, एवांचित mail, email और virus को जो हमारे system से बगाने के लिए जो रखा जाता है, software करना होता है, antivirus, और जो सुरुक्षा परना ली है, जो website पे control करते हैं, और इसका answer क्या रहेगा, firewall, तो इसका answer क्या रहेगा, firewall, c4 cat, हांजी, आगे चलते हैं, email लिकित मे से computer annotation में ब्रुक्त technology नहीं है, computer sciac annotation मनाया गया, हमने पटा, एक technology, hardware technology, मशीनों के द्वारा सबच्चा जो सीख रहे है, उन्हीं मशीनों में हमने देखा, कि sir, software की साहता ली जा रही है, जो programs मनाया है, वो programs महाँ पे रन होते हैं, मशीनों में, हम उसे बिलकुल देखकर, सु जो program software त्यार के, कि software technology, एक तीसरी technology आती है, courseware technology, यह technology होती है, उन programmers के लिए, जो यह software वाले programs त्यार करते हैं, इन के लिए क्या करते है, program त्यार करते हैं, मतलब कि कैसे software जरूरत है, उन software को बनाना, वो कौन से technology में हैगी, courseware technology, तो जब यह तिनों टेकनलोजी, हमारे ABC का, ह creative technology, जो कि computer psychology में प्रिक टेकनलोजी नहीं है, इस console हैगा, creative technology, हाँजी, आगे देखते हैं, निम लिखित में से, कौन सा समू, hardware से सम्मन दीता है, aspect, software, hardware, जो हम local बात करें, देसी बात करें, ऐसे जो उपकारन, जिनको हम देख रहे हैं, छूकर देख रखते हैं, software, उनको compile कर हैं, जिनको हम छूँ नहीं सकते हैं, हम यही सिखाएगी परिभाशा, वो software है, चेक करते हैं, कैसे कैसे option में देखते हैं, D option को उठाता हूँ, CPU बिलकूल हमारा एक hardware है, हमने देखा, MS Excel, Excel एक application हम जानते हैं, MS Office दोरा जो provide की गई है, MS Excel, Photoshop भी एक क्या चीज है, Photoshop भी एक software है हम जानते हैं, कि इस हमूँ में hardware नहीं है, तो एक इस दो software आ रहे हैं, तो यह option तो नहीं बनेगा, आगे जलते हैं, C नूमर option में, MS PowerPoint, हर चीज में MS, MS देखे हैं, हमें sure कर रहे हैं, कि यह option मेरे को काट देना है, इस option कट करना है, मेरे पस रहे हैं A और B, A और B में बात को अनके दिया से, Paper Setter ने फिर डाल दिया, MS, MS Word, जरूर रंबिलम भी option होते हैं, देखने से गंदे लग रहे हैं, लेकिन एक बार जदी मुसको टंग से देख लें, तो हमारा question सही होता है, हमें कहीं लीड लाता है, उन्हें एक जार दो जार बच्चों को दूर करने के लिए, अपने gap, lead आके बढ़ाने के लिए, MS Word, Keyboard, ALU, CPU, अन्जी इसमें देखें, MS Word जरूर एक हमारा application software है, बाकी keyboard भी hardware है, ALU, CPU, यह भी तिनो hardware के जो units है, मारा answer देखो, तीन में ने काट ली हो, पहले में जो मर्जी था मैं, तो यह कर किया आगे, bubble अपना black कर किया आजूँगा value pen से बढ़ाऊंगा, तिसकांसर क्या रहेगा, ALU, बिलकुल यह भी हमारा hardware है, CPU, monitor, keyboard, यह हमारी hardware unit है, तिसकांसर रहेगा, A for Apple, जी, आगे चलते हैं, सूचना का आदान परदान, सरकार वे सरकारी करमचारियों के मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द G2B, क्या है, यदि कोई ऐसा सूचनाओं का अरदान परदान, government to government हो रहे हैं, उसका हम कहते हैं, G2G, क्या कहते हैं, G2G, यदि government to, एक समान नागरी के बीच में हो रहे हैं, citizen के बीच में हो रहे हैं, तो उसे बोलते है, government to citizen, government to citizen, यदि यह हमारा communication, government to business, man के साथ, business purpose के government to business, क्या बोलते हैं, government to business, और लास्ट बच्चा, जब आदान-परदान सरकार में सरकारी करमचारियों के साथ हो, government to employee हो, तो इसका अंसर क्या रहेगा, इसका अंसर क्या रहेगा, government to employee, A for Apple, government to employee, आपने psychology question देखे, ICT question देखे, मैं मानता हूँ, यदि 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 यद की है, अच्छे से याद करें, memorize करें, ये गलात ना हो कभी, कैसे भी हो, चाहिए हमारे आँखों के सामने देखे, हमने सुने, यदि ये हमारे एक सही होते हैं, तो कहीं ना कि हमारे को lead जरूर मिलती है, आने वाले paper में हम उस cut off के बिलकुल पास पहुचते हैं, चलते हैं, आके और कुछ थोरिक effect आज त्यार करते हैं, आप सभी देख रहे होंगे, बहुत बार ये question आता है, stories के regarding आता है कि कौन सी storage इसमें बड़ी है, हम मैं बात करूं कि bit, फिर byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, GB तक समन देते हैं, दिक्कत आते हैं, जब पूछते हैं, कौन सी सबसे बड़ी storage है, निमन चारों में से, कौन सी छोटी है, ऐसा परशन आप आगगाने में वेल एक्जामें देखते हैं, क्यो होना हम इसको आज याद कर लें ट्रिक के साथ, देखते हैं बिलकुल, हम इने bit byte देख लिया, kb देख लिया, mb देख लिया, gb देख लिया, हमारे phones में यूज कर आठ एक्सो ठाई स्टोरेज आ रही है, चार चोंसे ठारी है, आठ दोसो चपन आ रही है, हम देख लिया, gb की बात दब आगे बढ़ता है, क्या सीन होता है, हम देखते हैं, terabyte, petabyte, exabyte, jetta, iota, brontotype, geobyte, कैसे जाद करें, एक ट्रिक मनाईए, आप इस ट्रिक से बिलकुल सि खाना खाके वहाँ पर वेटर आया, वेटर ने टिप के लिए उनके आगे जो रखा, उनके bill book, तो वो कह रहे हैं कि, दूसरा को बोल रहे है, कि यहां के वेटर टिप extra जादा bite मांगते है, वहाँ पर bite मिलते हैं उनको, bite देनी पड़ती है, तो क्या बोल रहे है, टिप extra ज P से tip पढ़े हैं, टिप से terabyte, P से petabyte, tip, क्या बोल रहे है, tip extra जादा, extra से extra bite, exabyte और जादा से jattabyte, tip extra जादा मांगते हैं, तो मांगते हैं, silent रहे हैं, यह मारा silent है, तो दूसरा बही कर रहे है, या broji, तो या से yotobyte, bro से brontobyte, और g से jyobyte, इसको याद करे हैं, और मैं मानत कि एक वार अपने इसको तंग से देख ली तो आपका जुरूर इसको याद हो जाएगी और ऐसा यदी कोश्चन आता है जब जब बढ़कर आगे पूछ लिए जाता है बहुत वार ग्राम सिवक में आ रहे से सबसे चोटी है कौन सी सबसे बढ़ी है हम उसमें गलत कर जाती है आगे चलते हैं तो टीबी से याद करेंगे वेटर को बोल रहे है कि यहांके वेटर टीप ज्यादा एक्स्ट्रा बाइट मांगते हैं तो दूसरा कहता है यह बोजी तो टी से टेराबाइट पी से पेटाबाइट एक्स्ट्रा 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 एक् मैं तो मान रहा हूँ आपको दिख रहा होगा, सहे तक स्क्रीन को और जूम कर दूँ तो आपको असानी से दिख जाए यह यह रहा, आप इसको अच्छी क्वाल्टी करके देखें, इसके स्क्रीन शोट भी लें, आपको याद हो जाएगा, और यह कीवर्ड है, याद करें मैं कि इस जो हमारे मिशन को, आप इसको बढ़ चड़ कर आके इसे प्रमोट करें, आप इसको अच्छी से शेयर करें, साथियों को थोड़ा इसको प्रमोट करने के लिए करें, ताकि हम जो हर एक स्टुडेंट को इसका फायता पुंचा सकें, अंजी, दन्यवास अभी को.